हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे YouTube channel Ram gk trick में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे KVS UP TET 2023 20 question previous year के पेपर हम लोग हल करेंगे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। अगर दोस्तों चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, बेल आइकन बटन ज़रूर दबा दीजिए। तो चलते हैं, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची है? नीरद, नीरज, अंबुज, अंबु। बताओ दोस्तों, बादल का पर्यायवाची कौन सा शब्द है? आपका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन ए नीरद। बादल का पर्यायवाची है नीरद। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो। आह शब्द, आह आप आ गए वाक्य में आह शब्द है, आह शब्द क्या है पूछ रहा है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, अव्यय। क्या है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा दोस्तों बी अव्यय। आह शब्द क्या है? अव्यय। अव्यय कितने प्रकार के हैं दोस्तों? चार प्रकार के। कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के। जरूर याद रखना दोस्तों, नोट करना। क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मय बोधक। ठीक है दोस्तों, अव्यय कहते किसे हैं? जिन शब्दों के मूल शब्द में कभी परिवर्तन नहीं होता उसे अव्यय शब्द कहते हैं। जिन शब्दों के मूल शब्द में कभी परिवर्तन नहीं होता उसे अव्यय कहते हैं। जैसे देख लेते हैं, आज, कल, जो, आगे पीछे, आगे पीछे। अगला देखेंगे दोस्तों हम लोग तीसरा का नंबर, इंद्रियों को जीतने वालों के लिए एक शब्द। दूरदर्शी, कुशाग्र बुद्धि, जितेंद्रिय, दत्तचित्र। कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी जितेंद्रिय। दूरदर्शी किसे कहते हैं दोस्तों?
दूर की सोचने वाला, दूर की सोचने वाला कौन होता है? दूरदर्शी। कुशाग्र बुद्धि, जिसकी बुद्धि बहुत तेज होती है उसे कुशाग्र बुद्धि। दत्त चित्र किसे कहते हैं? अपने काम में मन लगाकर करना, काम में मन लगाना। आप लोग मन लगाकर पढ़िए तो उसको क्या कहेंगे? दत्त चित्र। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन चार नंबर, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द है नदी, पानी, इलायची, प्यास। बताओ दोस्तों निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है? आपका सही जवाब होगा दोस्तों पानी। पानी क्या करते हैं? पानी पीते हैं। क्या करते हैं दोस्तों? पीते हैं। पानी पीती नहीं, पानी पीते हैं। नदी बहता नहीं, नदी बहती है, नदी बहती है। इलायची, इलायची होती है, इलायची होती है। प्यास लगती है, प्यास लगती है, प्यास लगता नहीं, प्यास लगती है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, पवन। पवन का संधि विच्छेद है पाँच नंबर, प धन अवन, प धन पन, पो धन अन, डी पौधन अन। बताओ दोस्तों पवन कौन सी संधि है? सबसे पहले देखेंगे हम लोग पवन अयादि संधि है। कौन सी संधि है? अयादि संधि। कौन सी संधि है? अयादि संधि। अयादि संधि की पहचान क्या है दोस्तों? किसी शब्द के दूसरे, किसी शब्द में दूसरे स्थान पर यह या वह आ जाए तो उसे क्या कहते हैं? अयादि संधि। क्या ट्रिक है दोस्तों? प्रत्येक दूसरे शब्द के, प्रत्येक दूसरे शब्द में यह या वह हो तो उसे कहते हैं अयादि संधि। कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। जैसे देख लेते हैं भवन, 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 भोधन अन, भोधन अन। अगला देखेंगे हम लोग छः नंबर, घुमक्कड़ में प्रत्यय है। ऑप्शन ए ओड़ा, अक्कड़, आक, ऊ। बताओ दोस्तों घुमक्कड़ में कौन सा प्रत्यय है? घुमक्कड़ में अक्कड़ प्रत्यय है। कौन प्रत्यय है दोस्तों? अक्कड़ प्रत्यय। प्रत्यय होता क्या है दोस्तों?
शब्दांश के अंत में लगाकर एक नया शब्द का निर्माण हो जाता है या सार्थक शब्द बन जाएगा, तो उसे हम क्या कहते हैं? प्रत्यय। ओड़ा प्रत्यय से शब्द बनाओ दोस्तों। ओड़ा, हथौड़ा, ओड़ा से हथौड़ा, हथौड़ा। आक प्रत्यय देखेंगे, तैराक, तैराक, तैराक में कौन प्रत्यय? आक। उ प्रत्यय देखेंगे, खाऊं, खाऊं, चालू, कमाऊं। ठीक है दोस्तों, अगला देखेंगे सात नंबर, डिबिया। डिबिया में प्रत्यय है या, आ, आई, या। बताओ दोस्तों डिबिया में कौन सा प्रत्यय है? आपका सही जवाब होगा ए, ईया। डिबिया में कौन सा प्रत्यय है? ईया। डिबिया में कौन सा प्रत्यय है दोस्तों? ईया। जैसे खटिया हो गया, खटिया, खटिया, पुलिया, पुलिया। आप प्रत्यय से शब्द बनाएंगे दोस्तों, भूखा, भूखा, प्यासा। प्यासा में कौन सा प्रत्यय? आ प्रत्यय। आई प्रत्यय से देख लेते हैं, बुराई, बुराई, अच्छाई, बुराई, अच्छाई। ई प्रत्यय से देखेंगे, घमंडी, लालची, ऊनी, सूती, सूती, ई प्रत्यय। आगे देखेंगे दोस्तों सात न, आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न हमारा है, भिक्षुक में प्रत्यय है अप्रत्यय, उ प्रत्यय, उक प्रत्यय, अक प्रत्यय। बताओ दोस्तों भिक्षुक में कौन सा प्रत्यय है? आपका सही जवाब होगा उक प्रत्यय। भिक्षुक में उक प्रत्यय, अक नहीं है दोस्तों, उक प्रत्यय है। भिक्षुक में उक प्रत्यय। अगला देखेंगे हम लोग दोस्तों नौ नंबर, शुद्ध वर्तनी का चयन करें। सुषमा, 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 सुषमा। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। कौन सा शब्द सही होगा? Option A Sushma. कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? Option A Sushma. अगला प्रश्न देखेंगे दस नंबर, बिल्ली छत से कूद पड़ी, कौन सा कारक है? क्या पूछ रहा है दोस्तों, कौन सा कारक है? बिल्ली छत से कूद पड़ी, कौन सा कारक है? अधिकरण कारक, कर्म कारक, संप्रदान कारक, आपादान कारक। बताओ दोस्तों कौन सा कारक होगा?
कारक कितने प्रकार के हैं दोस्तों? आठ प्रकार के। कारक कितने प्रकार के हैं? आठ प्रकार के। कौन सा कारक होगा दोस्तों? अपादान कारक। बिल्ली छत से कूद पड़ी, यानी छत से बिल्ली अलग हो गई। अलगाव किसमें चलता है दोस्तों? अपादान कारक में। किसमें? अपादान कारक में। कौन सा कारक? अपादान कारक। सही जवाब क्या होगा? Option D. अगला देखेंगे हम लोग, युधिष्ठिर, जो युद्ध में स्थिर रहता हो, यशस्वी, सत्याग्रही, युधिष्ठिर, अश्वरोही, जो युद्ध में स्थिर रहता है। बताओ दोस्तों, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे क्या कहते हैं? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, युधिष्ठिर। क्या कहते हैं दोस्तों? युधिष्ठिर। जो युद्ध में स्थिर है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? युधिष्ठिर। यशस्वी किसे कहते हैं? जो यश प्राप्त किया हो। क्या किया हो? यश प्राप्त, यश प्राप्त। सत्याग्रही, जो सत्य की राह पर चलता हो दोस्तों, सत्य की राह पर, सत्य की राह पर। अश्वारोही, जो अश्व का सवारी करता है। क्या करता है दोस्तों? अश्व का सवारी। अगला क्वेश्चन हम दो लोग देखेंगे। वाचल कहते हैं, बारह नंबर, वाचल कहते हैं जो जल्दी जल्दी चलता है, जिसकी चाल ठीक ना हो, जो बहुत बोलता है, जो चुप रहता है। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? वाचल, वाचल जो बहुत बोलता है। कौन सा जवाब सही होगा दोस्तों? ऑप्शन सी, वाचल, बहुत बोलने वाला, बहुत बोलने वाला। अगला देखेंगे हम लोग तेरह नंबर, धीरे धीरे शब्द है क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताओ दोस्तों, धीरे धीरे शब्द है, धीरे धीरे शब्द है, कौन सा शब्द है, कौन सा <clears throat> है दोस्तों? धीरे धीरे कौन सा है? क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण किसके भाग है दोस्तों? अव्यय, अव्यय, अव्यय के भाग हैं। कितने प्रकार के अव्यय हैं दोस्तों? चार प्रकार के। कौन कौन है दोस्तों? अव्यय के कौन कौन प्रकार हैं दोस्तों? क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक और विस्मय बोधक। अगला देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर चौदह, यह नई साड़ी है, वाक्य में नई शब्द क्या है? बताओ दोस्तों। सर्वनाम, क्रिया, क्रिया विशेषण, विशेषण। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? यह नई साड़ी है, वाक्य में नई शब्द है।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। नई कौन सी शब्द है? विशेषण। और सर्वनाम क्या है दोस्तों? यह। यह क्या है? सर्वनाम। साड़ी क्या है दोस्तों? संज्ञा। साड़ी क्या है? संज्ञा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखेंगे पंद्रह नंबर। पराजय उपसर्ग है। पराजय में उपसर्ग है परि, प्र, परा, आ। बताओ दोस्तों कौन सा उपसर्ग है पराजय में? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, पराजय। कौन सा जवाब सही होगा? पराजय। परि से, परि उपसर्ग से शब्द बनाते हैं दोस्तों परिणाम, परि, परिणाम। परा उपसर्ग से बनाते हैं दोस्तों, परा उपसर्ग से पराजय, पराक्रम, पराक्रम। प्र उपसर्ग से देख लेते हैं प्रबल, प्रबल, प्रबल। आ उपसर्ग से देखते हैं आक्रोश, आक्रोश, आजन्म, आजन्म। अगला देखेंगे हम लोग दोस्तों सोलह नंबर। अपमान में उपसर्ग है अ, अप, अति, उप। बताओ दोस्तों अपमान में उपसर्ग है। अपमान में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? अपमान में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? अप। कौन सा उपसर्ग है? अप। कौन सा जवाब सही होगा? ऑप्शन बी। अ उपसर्ग से शब्द देख लेते हैं अवस्था, अवस्था, अवस्था में कौन सा उपसर्ग? अ। अवस्था। अवतार देख लेते हैं, अवतार कौन सा उपसर्ग? अवसर्ग। अति में देख लेते हैं अतिक्रमण, अतिक्रमण, क्रमण में अति जोड़ते हैं अतिक्रमण। उप देख लेते हैं उपासक, उपासक, सक में उप जोड़ेंगे उपासक हो जाएगा। उपकुल, कुल में उप जोड़ेंगे कुल, उपकुल। अगला देखेंगे सत्रह नंबर। द्विगु समास का उदाहरण है माता पिता, नवग्रह, यथाशक्ति, पीताम्बर। बताओ दोस्तों माता पिता कौन सा समास होगा? द्वंद्व, द्वंद्व। नवग्रह यही होगा द्विगु समास। आपका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी। इसमें संख्यावाचक संख्या दिया रहता है। क्या दिया रहता है दोस्तों? संख्या। अगला देखेंगे हम लोग दोस्तों अठारह नंबर। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? ब्राह्मी, देवनागरी, खरोष्टी, गुरुमुखी। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है?
हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन बी देवनागरी। देवनागरी देवनागरी में कौन कौन सी भाषा लिखते हैं दोस्तों? पहला तो हिंदी देख लिखते हैं, हिंदी की लिपि देवनागरी है, और दूसरा दोस्तों संस्कृत की लिपि, और तीसरा कौन सी भाषा? मराठी, मराठी भाषा। इन तीनों भाषा में कौन सी लिपि का प्रयोग होता है दोस्तों? Option B Devanagari. Devanagari लिपि किस लिपि से बनी है दोस्तों? ब्राह्मी लिपि से। किस लिपि से बनी है? ब्राह्मी लिपि से। यह बाएं से दाएं लिखते हैं, बाएं से दाएं लिखते हैं। खरोष्ठी लिपि कहाँ लिखते हैं? दाएं से बाएं, दाएं से बाएं। गुरुमुखी में कौन सी भाषा लिखते हैं दोस्तों? पंजाबी, पंजाबी। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे विद्यार्थी। विद्यार्थी उदाहरण है उन्नीस नंबर। विद्या, विद्या वृद्धि संधि, गुण स्वर संधि, व्यंजन संधि, दीर्घ स्वर संधि। बताओ दोस्तों कौन सा जवाब सही होगा? आपका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन डी दीर्घ स्वर संधि। संधि कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? संधि तीन प्रकार की। कौन कौन? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग, विसर्ग संधि। स्वर संधि कितनी प्रकार की होती है दोस्तों? पांच प्रकार की। दीर्घ, दीर्घ, दीर्घ संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि, गुण संधि। अगला देखेंगे दोस्तों हम लोग बीस नंबर, हिंदी भाषा का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया? तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ बयालीस। बताओ दोस्तों कौन सा अनुच्छेद सही होगा? हिंदी भाषा का प्रयोग, हिंदी भाषा का उल्लेख किस अनुसूची में है दोस्तों? आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी तीन सौ तैंतालीस। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अब हम लोग कल अगला वीडियो देखेंगे। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्लीज़ चैनल को शेयर करिए, बेल आइकन बटन दबा लीजिए जिससे कि हमारा वीडियो आप तक पहुँचे, पहुँच जाए। तो दोस्तों इस प्रकार से हम सीरीज हर रोज़ लेकर आएंगे और बीस, बीस क्वेश्चन हर रोज़ देखेंगे और पेपर तक पूरा हिंदी आपका कवर करा देंगे। दोस्तों जो हम पढ़ा रहे हैं इसी में से सब आएगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। जय हिंद।